जी नमस्कार स्वागत है आपका हलो जी नाम बताइए कहां से बात कर रही है जी मैं पंजाब से पठान कोट से बात कर रही हूं नाम क्या है आपका सुलोचना रानी जी सुलोचना जी सवाल कीजी अपना जी बोलिया आपको यहां पर हकीम सहाब सुन रहे हैं जी समझ गया जी सुलोजना जी आदाप करता हूँ आपको आदावर्ज अपरा सवाल बताएं जी के एज बताईए एज अच्छा मेरी हम उमर हैं आप कोई परिशानी की बात नहीं इस उमर में तकलीफ हो सकती है किसी को भी ये कोई बड़ा रोग भी नहीं है अगर आप उसका सही इलाज करें और बहुत बार बताता हूँ एक ही प्रोगाम में ये बहुत मश्यूर चीज है और बहुत नकली मिलती है बहुत कड़ी होती है असली वाली लेना गौन सिया यानि काला गौन काला गौन ले लिजए रो मेटेरियल लेना पिसावा बिलकुल मत लेना और असली लेना नकली मत लेना बिल्कुल भी देखिए ये 100-200 ग्राम खरीद लें इसको पाउडर बना लें घर पे रो मैटेरियल लेना है पिसावा नहीं लेना है दो चुटकी सुबा खाने के बाद दो चुटकी शाम को पानी से बगएर चर्वी के दूस से ये अच्छे हालात है तो जूस से अगर ये 100-200 ग्राम गॉंद आप यूज करते हैं तो खतम होने से पहले आपकी तबियत अच्छा होना मुम्किन है नेक्स्ट कॉलर है आलोग गुडगाओं से हमारे साथ स्वागत है आपका आलोग जी सवाल कीजिए जी नमस्कार जी नमस्कार जी आदाब अज अच्छी मेरे न अच्छा ठंड लगती है पैक आपते हैं तो और बीवी जरेता है जैसे तो उस केसे मुझे क्या करना चाहिए और क्या नुश्का लेना चाहिए ये अभी शुरू हुआ है या पहले से है ये मैं दो-तिन साल से मैसूज कर रहा हूं चीक है अच्छा देखिए दो अखरोट रोजाना तोड़िए अपने घर में च्छिले मतला न उसमें थाकत कम होती है और दस किश्मिश दो अखरोट दस किश्मिश रात को सोते वक्त चबाके खाके सोया करिए और अपने घरवालों से मेरी तरस से कहिए कि मुझ की डाल से बनी भी सबजिया हलवे खिचली खूब खिलाया करें आपको मुंकी डाल का इस्तिमाल जादे करें तो आपका ठीक होना मुम्किन है चलिए इसी के साथ नेक्स्ट कॉलर है विनोध दिल्ली से हमारे साथ स्वागत है विनोध आपका नमस्कार जी नमस्कार आदाब देखेंगे मारमी चाहे के मेरी जो मेशिग है उसकी जयाना में पेट के उसके फंगस हो जई है जो भी उनको पसंद हो जैसे नारियल का तेल चमेली का तेल या कुछ भी नहीं तो राही का तेल लगा लें सरसों का तेल यह ज़रूरी है क्योंकि यह इसकिन डिजीज है तो एक मैं आपको नस्का बताता हूँ और जो कि छे सो ग्राम अलसी ले लीजे अलसी आपकी पतनी जानती होंगी अलसी को हलका सा भून के बतन से बाहर निकाल लीजे ज्यादा देर तक बतन में रखेंगे तो जल जाएगी तो साफ ज़रू कर लेना कंकर बहुत आते हैं इसका पाउडर बना लीजे और एक नमक आता है उसे कहते हैं नमक कलोंजी या एस्टेक कलोंजी करोंजी का सत होता है वो जिसे साइंस की जबान में एस्टेक कहते हैं और हम लोग आसान जबान में गाउंवाली जबान में नमक कलोंजी कहते है तो इसको इसमें मिला लीजे और तीन-चार गिराम रोजाना एक मरतबा के लाया करें और ये शेशाट सो किराम मेटेरिल खतम होते होते आपकी पत्नी का ठीक होना मुम्किन है चलिए नेक्स्ट कॉलर है रचुना हमारे साथ स्वागत है रचुना आपका हलो मैं मेरी एज है 24 यए मेरे पूरे बोड़ी में जलन होती है चिंडी सी चल भी रहती है और मुझे पहले मंदक पहले तो यहां पर लेटी के राह में खुज नी होती थी जलन होती है जैसे तरी जल रहा है अच्छा उम्र बता दी अपनी चौवीस साल ठीक है अच्छा देखो यह नुसका बता रहा हूं आप लिख लो आप पढ़ली के बच्चेव पैन कॉपी है आपके पास देखिए 100 गराम अलसी 100 गराम अलसी 100 गराम धनिया 100 गराम सौफ 100 गराम सौट और 100 गराम नमक कलोंजी का नमक को कहते हैं नमक कलोंजी, नमक मतलब एस्टेक होता है कलोंजी का, ये इसमें मिला दीजे, इसका पाउडर बनाईए और रोजाना एक चम्मच, तीन चार गिराम खालिया करिए, ये सब खतम होते होते मैटेरियल आपको पुरी तरह फाइदा मुम्किन है, चले अगली कॉलर है, पूजा बिहार से हमारे साथ सुपागत है, पूजा आपका, नमस्ते, नमस्ते, थी मैं मैं पूजा पूजा बोलू हूँ, मेरे पती का एस 32 एक है, ठीक है, थी मैं मुन के न, अब एडी में क्या कि दर्द रहता है, आपको ठीक है, नमस्ते रखूशाब, जी आदाब, मैं समझ गय आपके पती, महनती आदमी है, क्या आपके पती बहुत? अच्छा बेटा देखो, ये दर्द बहुत अच्छा कि आपने फोन के लिए, दर्द होते हैं, और आदमी ऑपरिशन तक करा बैठता है, ये बहुत आसानी से चला जाता है, महीने दो महीने में खतम हो जाता है, और फिर मुद्द तक नहीं आता है, किसी को भी एडी में दर दो, एडीयों में दर दो, गुटनों में हो, कमर में हो, जोडों में हो, एक अच्छा नस्खा में बहुत मशूर है, मैं बताता हूं, और वो असली लेना, गौन सिया, यानि काला गौन मिलता है, असली लेना नकली बहुत मिलता है, कड़वा बहुत होता है, नकली बहुत मि और मेहगा भी मिलता है, 10-12 रूपर रोज की खुराक होती है, दो टाइम की, तो इसका पाउडर बना के आप दो चुटकी सुबा और दो चुटकी शाम उन्हें खिला दिया करें, या फिर गोलियां बना चैने या मटर की बराबर एक गोली सुबा एक गोली शाम खिला दें, यह खतम होते होते हैं, आपके पती बिल्कुल अच्छे हो जाएंगे, ऐसा मैं उम्मीद करता हूँ. और अपनी हर एक समस्य का समाधान जानना है कोई भी रोग, अगर आपको लगता है लाइलाज हो चुका है, तो एक बार हम से जुड़िये, हमारे कारक्रम से जुड़िये, इसी के साथ नेक्स्ट कॉलर जुड़ गए है, उनसे बात कर लेते हैं, जी नमस्कार, स्वागत है अज़िये, हाँ सर, मेरे को बीपी आइस ते रह मेरी, ठीक है, नहीं समझे मारा है, बीपी आपकी हाई है, कभी हाई होती है, ठीक है, अच्छा अच्छा, उमर बताएए भाई, उमर 50 यर, पचास साल, ठीक है, ठीक है, ठीक है, अच्छा देखिए, बीपी और ये उमर, 50 प्लस, 45 प्लस, यहाँ पर ये सारी समस्याएं सभी लोगों के साथ आने लगी है, चाय कोई भी हो, तो इसके लिए एक नस्खा है, और वो बड़ा कारगर है, लेकिन आपको खुद बनाना है, आपके पास कौपी पैन है, तो आप लिखें, वैसे तो आसान है, याद भी कर सकते हैं, लेकिन अगर आपके पास कौपी पैन है, तो लिख लिए देखिए, लीबू, लीबू अच्छा वाला, ये जो आप लेते हैं ना, पीला पीला, कागजी नीबू जिसे कहते हैं, कागजी नीबू, एक लीटर जूस निका लिए, अदरक का एक लीटर जूस निका और जैतून का सिरका एक लीटर खरीदे ए अच्छा किसम का बाहर का, जैतून का सिरका, ऑलिव वेनेगर जैतून का सिरका इन सब को मिक्स कर दीजे, तेन चम्मच सुबब नाज़ते के बाद, तेन चम्मच रात को सोते वक, खाने के बाद पानी से आप ले सकते हैं ये चार लीटर की जो कॉंटिटी है खतम होते होते आपकी तबियत कंटॉल में आना मुम्किन है साथ नेक्स्ट कॉलर हैं गुड़ू धूलपूर से हमारे साथ स्वागत है आपका हाँ नमस्कार भैजी जी अदाव अदाव भाई बताइए अचा बाहर को जाहिर होती है या अंदर की तरफ है गोश्ट के अंदर गोश्ट से खाल पर है इसकिन पर हाँ खाल पर है इसकिन पर हल्की सी दिखाई देती है ठीके ठीके अच्छा इसकी फिकर मत करिए ये डिपॉसिट्स होते है यानि जितने भी लोग हैं हेल्दी किसम के उनके होते हैं लेकिन पेट में होते हैं किसी-किसी के सीने पर भी आ जाता है तो उसकी बिल्कु परवह मत करिए और उसका कुछ वो भी मत करिए एक घरेलो इलाज ऐसा कर सकते हैं कि आप हल्दी का सर्सों के तेल में एक लेपसा बना के रोजाना उस पर रख के और कोई मोटी सी रोटी जरा सी बना के जो गरम सी रहे गरम गरम यहाँ पर रख के रोजाना रात को सो जाया करें और सुबा को उसको रिमूट कर दें ऐसा करने से भी ये गार्ट ठीक होना मुम्किन है जी नमस्कार स्वागत है आपका जी मैं मुकेस बोल रहा हूँ कहां से बात कर रहे हैं? मैं रिसी केस से बोल रहा हूँ सवाल कीजे मेरी डॉर्टर है चार साल की तो उसको बाइबर्स अटॉपिक डर्मोटाइडिस का प्रॉबलम है बेबी एक्जिमा तो उसको हमने अलोपेथिक ट्रीट्मेंट भी दिया क्रीम भी लगाई है बहुत बेनिफिट नहीं हुआ तो हमोपेथिक ट्रीट्मेंट से थोड़ा बेनिफिट है तो कोई ऐसा नुसका उसको पूरी स्किन पर रैसेज हो जाते है ठीक एज बता दीजे एज चार साल अच्छा देखिए बहुत छोटी बच्ची है आप मेरी बात गौर से सुनिएगा और एक इलाज में आपको बताता हूँ लगिए जो खाने का सोडा है यह आपको लेना है दस गिराम सिर्फ दस गिराम टैन गिराम और अलसी जो आपको नहीं पता तो पूछ लेना अपने घर में यह मम्मी से या पतनी से अलसी आती है एक चीज़ उसको लेजे दो सो गिराम दो सो गिराम अलसी और उसको हलका सा भून लें साफ सूफ करके और हलका सा भून के बाहर निकाल लें और इसको powder बना लें, powder बनाएं और इसमें 10 गिराम ये सोडा खाने का mix कर लें, अब इसको, क्योंकि ये 210 गिराम हो गया, इसको आप 210 गिराम शहद में मिला दीजे, एक पेस्ट बन जाएगा, और दिन में तीन बात थोड़ा-थोड़ा सा चटा दीजे, जिसे उंगली पर जितना आता है, एक चमच का भी चौथाई हिस्सा, यानि एक रुपे में चार आने चमच जो है, वो उसे सुबा-शाम खिलाना शुरू करें, मुझे अमीद है आपकी बच्ची का अच्छा होना मुम्किन है. इसका कोई घरे निपसा बता सकते हैं, इलाज बता सकते हैं, तो प्लीज बता दीजे. अच्छा देखिए, दो इलाज बताता हूं नाभी के, वो भी एक्सरसाइज है, देखिए आदमी को ऐसे सीधा खड़ा हो जाना चाहिए, जो भी इसका रोगी है, और अपने हाथ ऐसे यहां चिपका लें, और बिल्कु शीधे खड़े हो जाएं, घुटने ऐसे मिला लें, और ऐसे करके आप जुकना शुरू करें, ऐसे बिल्कु जुकते से ले जाएं, घुटने नहीं मुडने चाहिए, कमर मुड़े, और अपने पैर चुने की कोशिश करें, और चाहे चुए जाएं या नि चुए जाएं, लेकिन कोशिश करते रहें, दिन में तीन-चार बार कोशिश करें, तो उनकी नाभी ठीक होना मुमकिन है.